हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पड़ा आसपास खड़े नर्सिंग स्टाफ ने उसे समालने की कोशिश की और सरकारी स्पताल लेकर गए जहां पर उसे मृत घोशिश कर दिया एक मिनिट का ये सीसी टीवी वीडियो सोशल वीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है जानकारी के अनुसार 15 निवासी व्यापारी दिलिप कुमार कहीं सालों से सूरत में कपड़े व्यवसाय का काम कर रहे थे चार नवंबर को सामाची कारेकर में इस्सा लेने के लिए बाड मेर आये थे पांच नवंबर को उनके दातों में दर्ध होने लगा तो बालोत्रा में एक क्लीनिक पर इलाज के लिए पहुँचे वेटिंग हॉल में अकबार पढ़ने के दौरान अचानक उनकी तब्यद बिगडी और जमीन पर जागी रे पूरे घटना करम के बाद उन्हें सरकारी अस्पताल ले जाये गया जहां चेकिसकों ने उन्हें मित गोशित कर दिया वेटिंग के भाई महिंदर ने बताया कि दिलिप कुमार दो दिन पहले बाड में राये थे और पूरी तरह से स्वस्त थे अचानक क्लीनिक में माइनर अटेक आने से उनकी मौत हुई है परिवार के लोग लंबे समय से सूरत नहीं निवास कर रहे हैं दिसी टीवी के वीडियो में आप देख सकते हैं कि वेपारी हमेशा की तरह अख़बार पढ़ रहे हैं लेकिन कुछ सवकंड में ही अख़बार पढ़ते पढ़ते जमीन पर गिर गए रिसेप्शन में यूपती भी नजर आ रही है इसके बाद डॉक्टर और अन्ने लोग वेपारी को उठाने की कोशिश भी करते नजर आ रहे हैं ये पुरा घटना करम शेनिवार की सुबर दस बजे का है वेपारी दाथ में दर्द होने पर क्लीनिक में इलास के लिए पहुँचे थे जहांपर माइनर अटेक से उनकी मौत हुई है सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे इस वीडियो पर लोग लिख रहे हैं कि कोरोना वाइरस की चपेट में आए लोग किस तरह माइनर अटेक का शिकार होकर अपनी जान गवा रहे हैं इस पर रिसर्च होनी चाहिए जाग रूप टीवी के लिए बाड मेर सीट ठाकडा राम मेगवाल की रिपोर्ट